Hello friends, I am doctor Pankaj और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अभी हाल ही में दिल्ली के किस मेडिकल कॉलेज में जेआर की जो वैकेंसीज़ हैं MBBS और BDS में निकली है। तो देखिए, अभी हाल ही में 9 तारीख को, मतलब कि 9 नवंबर को एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें कि वर्धमान महावीर मेडिकल कॉलेज, जिसको आप सफदरजंग हॉस्पिटल के नाम से भी जानते हैं, उसमें एक लेटेस्ट वैकेंसी निकली है रेगुलर एसआरशिप के लिए। तो इसको आप जब आप सर्च करेंगे तो आप गूगल पे ये टाइप कीजिएगा कॉलेज हॉस्पिटल का नाम और ये वेबसाइट का फ्रंट पेज खुल के आएगा। उसके बाद इसी पे एक और पेज दिया होगा जहाँ पे ये लिखा होगा रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो मेन नोटिफिकेशन है JRship वाला वो खुल जाएगा। अच्छा, उसको जब आप खोलेंगे तो आपके सामने एक इस तरीके का नोटिफिकेशन आएगा। तो देखिए, ये जो नोटिस है ये निकला है नौ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, मतलब इसी महीने निकला है। और इसमें है क्या, इसमें जूनियर रेजिडेंट मतलब कि जेआर जो होते हैं, जो कि नॉन पीजी, देखिए कहीं कहीं पे पीजी को भी जेआर बोलते हैं, और तो दिल्ली में क्या होता है, दिल्ली में पीजी को भी जेआर बोला जाता है और जेआर को भी जेआर बोलते हैं। तो जो लोग जेआर पीजी नहीं होते उनको नॉन पीजी जेआर बोलते हैं हम लोग। तो ये जो वैकेंसी है ये नॉन पीजी जेआर के लिए है, MBBS और BDS दोनों में ही है, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के अंदर। तो <coughs> ये जो जे JRship होगी ये पूरी एक साल के लिए है, जो कि शुरू होगी एक जनवरी से लेके इकतीस दिसंबर 2022 तक के लिए। और आपको इसमें जिन लोगों का सिलेक्शन होगा उस उन्हें छः छः महीने के लिए दो अलग अलग डिपार्टमेंट में काम करना होगा। अच्छा, इसमें जो सैलरी है वो लेवल टेन पे मैट्रिक्स है। तो इसमें आप ये देख के कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पे fifty six thousand one hundred rupees लिखे हैं। इसमें बहुत सारे एनपीए और अलाउंसेज और जुड़ते हैं और फाइनली ये सैलरी लगभग एक लाख के आसपास हो जाती है, तो जो कि दिल्ली के ज़्यादातर जो मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में होती है। अच्छा, अब आपको ये कि इस एग्ज़ाम में आपका सिलेक्शन कैसे होगा, तो इस एग्ज़ाम में सिलेक्शन कराने के लिए आपको एक रिटन एग्ज़ाम देना होगा और उस एग्ज़ाम की डेट वेबसाइट पे बाद में आएगी। पहले आप लोग जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको फिलअप करेंगे। तो रिटन एग्ज़ाम जो होगा वो कैसा होगा, वो एमसीक्यू बेस्ड होगा और उसमें जिस तरीके से पीजी एंट्रेंस में क्वेश्चन आते हैं NEET UG में, ऐसे ही वहाँ भी एमसीक्यूज आएंगे, तो वो आपको अटैम्प्ट करने होंगे। अच्छा, इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? इसके लिए चाहिए कि जो लोग इसमें क्वालिफाई कर, जो लोग इसमें अप्लाई करेंगे उनके पास MBBS की डिग्री होनी चाहिए और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, उनके पास दिल्ली मेडिकल काउंसिल का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो जिन लोगों ने भी, अगर कोई ऐसा है कि वो इसमें अप्लाई करना चाहता है पर उसके पास डीएमसी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है, तो उसको क्या करना है, उसको तुरंत डीएमसी में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर देना है। तो अप्लाई करने से क्या होता है ना, एक रजिस्ट्रेशन एक स्लिप मिल जाती है, वो इस बात का सबूत होता है कि आपने वहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया है। और अगर आप वो स्लिप भी लगा देंगे ना तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। अगर आप और सेफ रहना चाहें तो दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे एक एफिडेविट पे भी लिख के दे सकते हैं कि मैंने रजिस्ट्रेशन अप्लाई कर दिया है, कुछ दिन में मेरा रजिस्ट्रेशन आ जाएगा।
तो अच्छा, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ, ये यहाँ नोटिफिकेशन में नहीं लिखा है, पर मैं ये JRSHIP के लिए कर चुका हूँ इसलिए आपको बता रहा हूँ। एक और चीज़ है कि इसमें वही लोग एलिजिबल होंगे जिनकी इंटर्नशिप 1 जनवरी 2020 या उसके बाद में कंप्लीट हुई है, मतलब उससे पहले जिन्होंने इंटर्नशिप कंप्लीट की है वो एलिजिबल नहीं होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो दिल्ली मेडिकल काउंसिल है उसका रजिस्ट्रेशन आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट अब देखते हैं कि टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है, वैकेंसी कितनी है। तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है इसमें दो सौ तेरह, दो सौ तेरह वैकेंसीज हैं इस बार इसमें, जिसमें 85 वैकेंसीज हैं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, उसके बाद ईडब्ल्यूएस के लिए 21 वैकेंसी हैं, उसके बाद ओबीसी के लिए 59 वैकेंसी हैं, उसके बाद शेड्यूल कास्ट के लिए 32 वैकेंसीज हैं और फाइनली एसटी के लिए 16 वैकेंसीज हैं। तो ये टोटल अगर आप जोड़ेंगे तो 213 बैठेगा। उसी के साथ जहां डेंटल की बात करें तो डेंटल सर्जरी में टोटल 8 वैकेंसी हैं और मैक्सिलोफेशियल सर्जरी में भी लगभग 8 वैकेंसीज हैं। और <coughs> एक बात ध्यान देनी है कि 14 सीट जो हैं वो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व्ड हैं, MBBS में भी और BDS में भी। और इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि जो फॉर्म सबमिट करने की लास्ट डेट है 23/11, मतलब 23 नवंबर को लास्ट डेट है। आप 3 बजे, दोपहर के 3 बजे तक सफदरजंग मेडिकल कॉलेज में जाके ये फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। और जो लोग इसको बाया कोरियर भेजेंगे कहीं दूर, कहीं दूर से, उन्हें बात अच्छे से पता होनी चाहिए कि उनका फॉर्म 23 नवंबर तक कॉलेज पहुंच जाना चाहिए। अगर वो फॉर्म डिले होता है तो वहाँ पे उन्होंने नोटिफिकेशन में लिखा है कि उसके लिए कॉलेज जिम्मेदार नहीं होगा। उसके बाद नेक्स्ट है फ़ी। तो जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको पाँच सौ रुपये फ़ी सबमिट करनी पड़ेगी, एग्जामिनेशन फ़ी। जो ओबीसी कैंडिडेट हैं उनको दो सौ पचास रुपये फ़ी सबमिट करनी पड़ेगी और एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को कोई भी फ़ी सबमिट नहीं करनी है। अच्छा, फ़ी सबमिट कैसे कर सकते हो उसका प्रोसीजर सारा का सारा उन्होंने दे रखा है, तो आप एक बार वेबसाइट पे जाके सारा का सारा पढ़ लीजिए, आपको सारा क्लियर हो जाएगा। और मैं बोलूँगा जो भी इसमें इच्छुक है सफदरजंग में JRSHIP करने के लिए, उसके लिए एक अच्छा मौका है, क्योंकि 213 सीट्स काफ़ी ठीक अमाउंट है। आपको हो सकता है JRSHIP मिल जाए अगर आप पढ़ के अच्छे से एग्जाम देंगे तो। Thanks for watching my video.